साथियो नमस्कार, साथियो मैं आपको दिखा रहा हूँ जो चमपा की बहुत सारी कौलिटी होती हैं, बहुत सारे पीड होते हैं, विवीन परकार के तो इसका नाम है गार्डिनिया चमपा, पहले इसे में एक दू फूल खिला के रहते थे तो आपने मेरा प्रीविएस वीड देखिए होंगे अब मैं आपको यह वीडियो पुना इसलिए दिखा रहा हूं क्यों क्योंकि नंबर ओफ लावर इंक्रीज हो चुके हैं और इतना अच्छा लग रहा है कि आधे फूल और आधी पतियां साथियो इसमें अब अनिको फूल लगे हैं लगबग अगर मैं आपको बता हूं तो यह चोटा सा पेड़े जड़ों से ही सुरू हो चुके हैं इसमें लगना देखिए अगर मैं काउंट करने की कोशिस करूं तो लगबग लगबग 60-70 से कम तो नहीं होंगे इसमें और यह इस मोzu में इतना बड़ा मतलब चंपा आपने देखा है चंपा चंपा चमिली, छोटे-छोटे से फूल गिलते हैं। जो कि पत्ती के वराबर होते हैं मतलब इसकी पत्ती का जो एक फूल की पत्ती है उसके वराबर होती बगीचे मीली तो यहां चमपा है और इसमें अनिकों फुस्प लगे हैं यह देखो मतलब बोलते हैं न कि मतलब जो फलदार व्रिक्ष होते हैं तो उनमें ज्यादा फलों की मातरा की काणों उसमें जुका हुआ जाता है जिसे बोलते हैं कि बगीचे में फलों से लदा हुआ व्रिक्ष तो इसको हम क्या कहेंगे आप समझ सकते हैं कि यह पूर्या इसका जो है 360 एंगल से मैं आपको दिखाओंगा कि अगर कि अगर कि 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 अनंदित महसूस हो रहा है है मुझको और मुझे बहुत खुसी होगी कि आप भी इस पुस्प को देखेंगे गुलाब का व्रिक्ष नहीं है परन्तु चमपा है यह उपर से नीचे तक लगबग अगर मैं इसकी हाइट बताओं आपको तो इसकी हाइट लगबग छे पीट है जो कि मेरे थर्ड फ्लोर पर है मलब ऑन दाट सेकेंड फ्लोर के उपर कि यह देखा कि क्या जवर्दस्त है इसमें मदुमक्या भी आ रही है सैथ बनाने के लिए फूलों का रस्त लेकर मुझे भी नहीं मालूम था कि मैं इस विरिक्ष को देखूंगा इतना घना घनगोर विरिक्ष जो फूलों से घनगोर है देखिए जो यह आप पुस्प देख रहे हैं यह पिछले साथ दिन पुराना पुस्प है जो कि अब सूपने जा रहा है और यह पिछले कि 15-20 दिन पुराना है जो यह अलड़ी सुख चुख चुख चुखा है कि साथियों कि मुझे आ साथ है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा कि देखिए कि साथियों ऐसे ही विभीन परकार के पुस्प और फलदार व्रिक्ष मेरे घर मर घर पर मौजूद है साथियों आप विस्वास नहीं करोगे मुझे यह जो गाड़ीना चमपा यह सिर्फ मेरे ही घर पर मुझे दिखाई दिया मैंने कई जगा इसको देखने की कोसिस की पर यह तो कुछ लोग जो है इसको नहीं जानते हैं और माली तो सब हर चीज जानता ही है देखिए चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तहरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठारा उननेश बीस इकिस बाई तेंश चौबिस पच्चिस चपिस लग भग 60 और 70 की बीच में है मैंने इसको कांटिंग कर ली है ठीक है साथियो आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन मंगल में हो